Hello and welcome in learning is never ending class. तो आज की वीडियो हम में हम एग्जैक्टली डिस्कस करेंगे कि बच्चे को लिखना सिखाते समय कि कौन सा सही तरीका है। जैसे आप डायरेक्ट उनको कभी भी अल्फ़ाबेट्स नहीं दे सकते हैं लिखने के लिए, आप पहले स्ट्रोक से स्टार्ट करेंगे। तो स्ट्रोक से भी पहले आपने बच्चों को डायरेक्टली स्टैंडिंग स्लीपिंग लाइन नहीं इंट्रोड्यूस करवा देनी है। तो आज के वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि आपने कैसे उनको बिल्कुल राइट तरीका क्या है बच्चे को राइटिंग शुरू करवाने का। तो हम स्क्रिबलिंग से सबसे पहले स्टार्ट करते हैं।
इसके लिए स्क्रिबलिंग के लिए सबसे पहले आप अपने बच्चे को पेंसिल से कभी स्टार्ट मत करें। सबसे पहले आप उसको कोई भी मोटे वैक्स कलर दो, ऐसे वैक्स कलर जिससे उसकी ग्रिप अच्छी हो और इसको लिखने के लिए ज़्यादा है ना ज़ोर लगाना नहीं पड़ता है। तो सबसे पहले आप उनको स्क्रिबलिंग करने के लिए दीजिए। स्क्रिबलिंग मतलब जो उनका दिल करे, जो भी है, जैसे भी है, उनको कलर्स करने दें, ऐसे स्क्रिबल करने दें। इससे क्या होगा, एक तो बच्चे की पकड़ अच्छी होगी और पेंसिल पकड़ने का सबसे अच्छा तरीका ये है, इन थ्री फिंगर्स से उसको होल्ड करना है और ये सिस्टर फिंगर और बेबी फिंगर को आप कुछ हाथ में पकड़ा सकते हैं। जैसे कि अभी फ़िलहाल के लिए मैं ये पेन का कैप पकड़ा रही पकड़ रही हूँ, तो आप बच्चे के हाथ में छोटा छोटा कोई पॉम पॉम या कॉटन बॉल भी दे सकते हैं जिससे उसकी पेंसिल की ग्रिप अच्छी बनी रहे। ठीक है, फिर हम आते हैं स्क्रिबल गेम के ऊपर। इसमें करना क्या है, आप इसमें कलर बदलिए। इसमें क्या करना है, आपने बच्चे को बोलना है स्क्रिबल और स्क्रिबल के बाद आप उसे बोलेंगे स्टॉप। तो बच्चे को स्टॉप पे रुकना है, जैसे जैसे scribble scribble stop, scribble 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 stop, scribble scribble stop, scribble scribble stop, scribble scribble stop. इससे क्या है, बच्चे का रुकने का मोमेंटम बन जाएगा, हाथ का एक मोमेंटम बन जाएगा, वो स्टॉप पे रुकेगा। ठीक है, बाद हम आते हैं स्क्रिबल विद द शेप. आपने कॉपी के ऊपर कोई भी सर्कल, स्क्वायर शेप बना देनी है और बच्चे को बोलना है कि वो उसके अंदर कलर फिल करे और उसके जो कलर्स हैं उस शेप से बाहर नहीं जाने चाहिए। पहले आप हमेशा बड़ी इमेज से स्टार्ट करेंगे, फिर छोटी छोटी पे आते जाएंगे। आप उसको इतने छोटे सर्कल्स भी दे सकते हैं कि वो उस सर्कल के विद इन सर्कल कलर करे। जैसे ट्राई कीजिए कि वो एक ही डायरेक्शन में ज़्यादातर हाथ चलाए। स्क्रिबलिंग इन द शेप, आप साथ साथ में उसको शेप भी बता सकते हैं। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, बाद में बच्चों को बहुत हेल्प करने वाली हैं। यहाँ पर इस डायरेक्शन में अगर हाथ जा रहा है तो एक ही डायरेक्शन में चलने दीजिए। अब जैसे ये ट्रायंगल है तो ट्रायंगल में अगर ऐसे जा रहा है तो ऐसे एक डायरेक्शन में बच्चे का हाथ चलने दीजिए, उसको स्क्रिबल करने दीजिए। बस उसे बार बार ये जता बताना है कि बेटा आपने लाइन से बाहर, आपने शेप से बाहर नहीं जाना है।
ये सब कलर्स से हाथ होने के बाद जब उनका एक बार ग्रिप बन जाता है और वो ठीक तरीके से पेंसिल शुरू पकड़ने का आपको लगता है कि शुरू कर दिया है बच्चे ने, फिर फिर भी कोशिश करें कि आप पेंसिल पे ना जाएँ डायरेक्टली, हमेशा कलरफुल पेंसिल्स लीजिए, उससे बच्चा कलर्स भी बहुत जल्दी सीखेगा। देखिए ऐसे इस तरीके की डॉम्स की बहुत अच्छी कलरफुल पेंसिल्स आ जाती हैं और बच्चे की holding आप देखिए ठीक बन गई है। तो फिर हम पेंसिल्स पे आ जाते हैं।
हम आ जाते हैं पैटर्न्स के ऊपर, ठीक है। पैटर्न्स, पैटर्न्स में सबसे पहले आपने थ्री सबसे बेसिक और इजी पैटर्न्स हैं। First is your standing line, line, sleeping line and slanting line. कोशिश करें पहले तो बच्चे को इन तीनों चीज़ों के मतलब बता दें। स्टैंडिंग मतलब जब कोई लाइन खड़ी है, स्लीपिंग मतलब जब कोई लाइन सो रही है, या स्लांटिंग जब कोई लाइन टेढ़ी है। तो आप डायरेक्टली डॉट्स पे जाने से पहले, स्टैंडिंग लाइन पे भी जाने से पहले आप उनको डॉट टू डॉट ज्वाइनिंग सिखा सकते हैं। जैसे आप कोई काइट बना देते हैं बच्चे को, ठीक है, और बच्चे को कहते हैं कि अब आप इसको ये गो डॉट टू डॉट, ये बेसिकली आता है ट्रेसिंग में। इसमें बच्चा एक एक डॉट को जोड़ेगा और ऐसे स्टैंडिंग लाइन बनाएगा। और इसी तरीके से आप स्लीपिंग लाइन में भी डायरेक्ट डॉट्स पे कभी मत जाइए, बच्चे को इंटरेस्टिंग बनाइए, उसके लिए चीज़ें लिखना समझना इंटरेस्टिंग बनाइए। फिर जब हम डॉट्स पे आ जाते हैं, फिर आप इस तरीके का कोई भी स्केच पेन लीजिए सबसे पहले। उसके पीछे रीज़न ये है कि स्केच पेन बच्चे को दिखाई देने में थोड़ी आसानी होगी बच्चे को, तो आप इस तरीके के थोड़े मोटे डॉट्स डालेंगे। ज़्यादा लंबी लाइन नहीं खींचनी है, बच्चे को लाइन टू लाइन ही रहने देना है। तो ये हमारी स्टैंडिंग लाइन के डॉट आ गए हैं। फिर ये स्लीपिंग लाइन ऐसे तो कभी भी नहीं बनाना है, कोशिश करिए हमेशा छोटा, बच्चे के लिए जितना जितना कवर डिस्टेंस कवर करना है वो छोटे से छोटा होना चाहिए। ये हमारे स्लीपिंग लाइन के डॉट्स आ गए हैं। फिर उसके बाद हमारा स्लांटिंग लाइन आ जाता है, तो स्लांटिंग लाइन भी आपने एक, this is left slanting and this is right slanting, इसमें दो टाइप होती हैं, तो आप इसमें अच्छे मोटे वाले डॉट्स बना के दीजिए और ब्राइट कलर के डॉट्स बनाएँगे, सॉरी, तो बच्चे के लिए और भी आसान रहे। अब आप इस तरीके की कोई भी उनको कलर पेंसिल दीजिए और उनको बोले धीरे धीरे डॉट्स को ज्वाइन करना है और हमेशा बोलना ज़रूर है साथ में, standing line, standing line, standing line. Same is for sleeping line, sleeping line, sleeping line, sleeping line. Bright contrast वाले कलर देंगे आप तो बच्चे की
अच्छे से उसे जोड़ने में हेल्प होगा। This is called slanting line, slanting line, slanting line, slanting line. ऐसे आप बच्चे को स्टैंडिंग, स्लीपिंग और स्लांटिंग से इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं।
जब एक बार हमारा
इनको स्ट्रोक्स क्लियर हो जाता है तो फिर हम कभी भी A B C direct start नहीं करते हैं। हम हमेशा इजी लेटर्स जो हैं वो शुरू करेंगे। जैसे ये एल है, ये मोस्टली इन तीनों स्ट्रोक से मिलकर बना गया है, जैसे कि एल, तो आपने बोलना है स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, और जैसे ये टी है तो इसको आपने बोलना है स्लीपिंग लाइन, स्टैंडिंग लाइन, फिर two standing line, one sleeping line, two sleeping line, one standing line, I. ऐसे छोटे छोटे इजी अक्षर हमने पहले सिखाने हैं। जैसे एफ है, ई पहले नहीं, हम पहले एफ सिखाएंगे, standing line, two sleeping line. फिर हम आएंगे इंग्लिश को, ई को आप या तो ऐसे लिख सकते हैं one sleeping line, two sleeping line, three sleeping line, या वन स्टैंडिंग लाइन, या फिर आप कह सकते हैं one standing line, sleeping line, sleeping line two, sleeping line three. फिर उसके बाद अब और ये आ जाते हैं जैसे कि sleeping, slanting line, slanting line, sleeping line, slanting line, slanting line, slanting line, slanting line. Mostly ये सारे जो लेटर्स हैं ये एक ही स्ट्रोक की तरफ जाते हैं, मतलब एक तरफ ही बच्चे को हाथ चलाना है। ज़्यादातर ये जो सभी लेटर्स हैं ये इन तीन स्ट्रोक से मिलकर बने हैं। अब जब बच्चों का इन पे हाथ बैठ जाता है फिर हम मूव ऑन करते हैं कर्व्स के ऊपर। कर्व में कम से कम भी हमें दो हफ्ते बच्चे को बहुत अच्छे से प्रैक्टिस देना पड़ता है। तो हमेशा आप कर्व की जो प्रैक्टिस है उसको शुरू करवाने से पहले आप उनको कोई कटोरी दे दीजिए जिसको बच्चा ट्रेस करे, ठीक है, जिसके आसपास बच्चा या तो पूरा सर्कल ड्रॉ करवाइए उससे, या उसको हाफ एंड हाफ में उसका हाथ का मोमेंटम बनने देना है। और फिर सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे इसकी ट्रेसिंग से। तो कर्व भी दो तरह के होते हैं, one is your inside curve and next is your outside curve, ठीक है। तो सबसे पहले आपने उनको ट्रेसिंग देनी है। ट्रेसिंग में मतलब आपने ऑलमोस्ट उसकी आउटर बाउंड्री पूरी पूरी ड्रॉ करनी है, बिल्कुल छोटे छोटे गैप देना है जिसे बच्चा फिल करेगा ऐसे। फिर हम जब बच्चे का हाथ बैठ जाएगा, कम से कम एक हफ्ते के बाद हम उन्हें थ्री डॉट्स के ऊपर आएंगे। हम डायरेक्टली थ्री डॉट्स पे कभी भी नहीं आएंगे, नहीं तो बच्चा हमेशा इसको सी को इस तरह बनाता रहेगा। आपने हमेशा उसको बताना है कि कर्व में जाना है, कर्व में, कर्व में, ठीक है। फिर बच्चा थ्री डॉट्स पे जब आ जाता है फिर हम देखिए अब कर्व, स्टैंडिंग, स्लीपिंग लाइन और स्लांटिंग लाइन को मिलाकर नेक्स्ट ये वाले तीन लेटर्स बनते हैं। जैसे कि आपका ये आ जाएगा one curve, second curve, standing line. ये आपका बी बनाना और भी आसान हो जाएगा। अब जैसे पी है, standing line, outside curve, पी बन जाएगा। अब जी है inside curve, standing line, sleeping line. G बनाना आसान हो जाएगा। फिर आप उन्हें ओ बनाना दे सकते हैं, इनसाइड कर्व, आउटसाइड कर्व। चाहे तो उनको पूरा का पूरा एक ही बार में ड्रॉ करने के लिए बोलिए या रुक रुक के भी बच्चे कर सकते हैं। फिर ये क्यू बनाना आसान हो जाएगा। इस।
मैं आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आपके ये वीडियो काम आने वाला है जब आप अपने बच्चे को लिखना शुरू करवाएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा और ऐसे ही सब्जेक्ट्स के ऊपर, ऐसे विषयों पर अगर आपको और वीडियोस चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। Bye bye.